हिंडनबर्ग की फिर एक बार रिपोर्ट सामने आई है, जिसके बाद हर कोई बोल रहा है कि चौकीदार ही असली चोर है। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद से ही लोग सोशल मीडिया पर dhruv rathee का नाम भी लिखने लगे हैं। आखिर dhruv rathee ने हिंडनबर्ग रिपोर्ट को लेकर ऐसा क्या कहा है जिसके बाद हर कोई चौकीदार पर सवाल उठाने लगा है। चौकीदार के साथ साथ Adani और सिक्योरिटीज और एक्सचेंज बोर्ड यानी SEBI पर भी सवाल उठाए जाने लगे हैं। आखिर ये पूरा मामला है क्या और बीजेपी सरकार के नाकामियों को सामने लाने वाले dhruv rathee ने ऐसा क्या बोल दिया है जिसके बाद चर्चा अब ज्यादा होने लगी है। इस पूरे मामले पे चलिए हम आपको बताते हैं। दरअसल नरेंद्र मोदी के जिगरी दोस्तों में से एक गौतम Adani को लेकर फिर एक बार हिंडनबर्ग की रिपोर्ट सामने आई है, जिसमें कई बड़े और चौंकाने वाले खुलासे किए गए हैं। हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट ने SEBI की प्रमुख माधबी पुरी बुच के ऊपर सनसनीखेज खुलासे का भी दावा करते हुए कहा है कि उनका और उनके पति का Adani के स्कैंडल से कनेक्शन है। रिपोर्ट में सीधा लिखा गया है कि SEBI ने इसलिए Adani समूह के ऊपर कोई कार्रवाई करने की कोशिश नहीं की क्योंकि SEBI चीफ madhabi पुरी बुच Adani की पार्टनर है। माधबी बुच और उनके पति धवल बुच का हिस्सा Adani से जुड़े विदेशी फंड्स में है। रिपोर्ट के सामने आने के बाद से देश भर में राजनीतिक सरगर्मी तेज हो गई है और इसी गर्म माहौल को और ज्यादा गर्म करने के लिए dhruv rathee ने भी इस रिपोर्ट को लेकर ट्वीट कर दिया है। dhruv rathee ने ट्वीट करते हुए कहा है कि न्यू हिंडनबर्ग रिपोर्ट की समरी ये है कि पहला, Adani पर घोटाले और धोखाधड़ी का आरोप लगाया गया था। दूसरा, चौकीदार यानी SEBI चीफ ने कथित चोर Adani को क्लीन चिट दे दी। और तीसरी बात यह है कि अब हिंडनबर्ग ने सबूत दिखाया कि चौकीदार ने खुद कथित चोर की ऑफशोर कंपनियों में पैसा लगाया था। मतलब वो यहां पर सीधे सीधे SEBI चीफ madhabi पुरी बुच को चौकीदार और Adani को चोर कह रही हैं। वैसे दोस्तों, चौकीदार तो कोई और भी है देश का, जो खुद को चौकीदार कहते हैं लेकिन देश लुटवा रहे हैं। कहीं dhruv rathee इनडायरेक्टली उसी व्यक्ति को तो चौकीदार नहीं कह रहे हैं जो Adani को फायदा पहुंचाने की पूरी कोशिश करते हैं। Adani के ऊपर विपक्ष आरोप लगा दे तो उन्हें बुरा लगता है, कहीं उसी चौकीदार की बात dhruv rathee कर तो नहीं रहे हैं। खैर, dhruv rathee के हिंडनबर्ग की रिपोर्ट को लेकर ट्वीट करने के बाद फिर से एक बार सोशल मीडिया पर chaukidar chor hai लिखा जाने लगा है। वैसे दोस्तों, dhruv rathee हमेशा से ही सरकार के नाकामियों को लेकर बोलते रहते हैं, जो बीजेपी समर्थकों को पसंद नहीं आता है। अब देखना यह होगा कि ध्रुव के इस ट्वीट के बाद वो लोग कैसे रिएक्ट करते हैं, कैसे ध्रुव पर ही तरह-तरह के आरोप लगाकर मालिक को बचाने की कोशिश करते हैं और इस काम को करने के लिए वो कितने निचली स्तर भाषा का इस्तेमाल करते हैं। वैसे राइट विंग वाले ध्रुव के ट्वीट आने के बाद से ही लगातार काम पर लग चुके होंगे। बस अब देखना यह होगा कि वो लोग क्या लिखते हैं सोशल मीडिया पर। खैर दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है इस वीडियो पर, हमें अपनी राय जरूर दें और बाकी तमाम खबरों को देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।